नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। यूपी लेखपाल भर्ती 2022 में दिव्यांग लेखपाल अभ्यर्थियों को नियुक्ति नहीं देने के कारण दिव्यांग अभ्यर्थी बीते 11 महीने से लगातार लखनऊ इको गार्डन में धरना अनशन कर रहे हैं। विभिन्न मंत्रियों के पास न्याय की भीख मांगने के साथ साथ मुख्यमंत्री कार्यालय में 100 से अधिक बार न्याय की गुहार लगा चुके हैं, लेकिन सिवाय आश्वासन के उन्हें कुछ नहीं मिला। जिसके बाद अब दिव्यांग विकास संगठन आर पार की लड़ाई के लिए कमर कस चुके हैं। इसी कड़ी में आज दिव्यांग विकास संगठन द्वारा उत्तर प्रदेश भाजपा प्रदेश कार्यालय के बाहर बाकायदा खाट बिछाकर खाट बिछाओ अधिकार दिलाओ का नारा लगाते हुए प्रदर्शन किया गया। इस दौरान सभी दिव्यांग पुलिस के साथ संघर्ष करते हुए नजर आए। इस मौके पर बोलते हुए दिव्यांग विकास संगठन के महासचिव वीरेंद्र कुमार ने कहा कि राजस्व परिषद के अधिकारियों ने तो हमारा मानसिक उत्पीड़न किया ही है, सरकार भी अपनी संवेदनहीनता से हमें निराश कर रही है। हम शारीरिक रूप से विकलांग हैं, लेकिन हमें मानसिक रूप से भी विकलांग बनाया जा रहा है। हम समाज के साथ चलकर जीना चाहते हैं, लेकिन सरकार और प्रशासन द्वारा हमें आत्महत्या के लिए मजबूर किया जा रहा है। यदि समाज में विकलांगों के लिए कोई जगह नहीं है तो हमारा जीने का कोई उद्देश्य ही नहीं है। अब जब सरकार हमारी नहीं सुन रही है तो हम भीख मांगकर अपनी जिंदगी गुजार लेंगे।
मेरा नाम धर्मेंद्र यादव है। मैं आल दिव्यांग विकास संगठन का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ और वरिष्ठ वरिष्ठ उपाध्यक्ष हूँ और दिव्यांग महागठबंधन का। मेरा सबसे ये कहना है, क्योंकि हमारे जो विकलांगों की हमें जैसे ये जो विकलांग पटवारी चयनित थे, इनको जल्द से जल्द चयनित किया जाए, इनको पद यानी कि नियुक्ति पत्र दिया जाए। और जो दिव्यांग जो हमारे जैसे आप लोगों के यहाँ पे सभी लोगों को आरक्षित सीटें दी जाती हैं, महिलाओं को दी जाती हैं, सबको दी जाती हैं, ऐसी चुनाव आयोग में हमारी भी सीट रिजर्व की जाए। हैं, क्योंकि जब हम विधायक या सांसद बनेंगे तो हम अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। और सबसे बड़ी अहम भूमिका यह है, जब महिला आयोग की अध्यक्ष महिला को बनाया जाता है तो क्या दिव्यांग आयोग का अध्यक्ष दिव्यांग को नहीं बनाया जा सकता क्या? हैं? तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर ये अब तो हम अब तक हम सोए हुए थे, अब हम जागे हैं, आगे देखेंगे लड़ाई बाकी है।
सरकार से और क्या उम्मीद करते हैं?
सरकार से तो उम्मीद कुछ ना कर रहे, सरकार से एक उम्मीद है, या तो हमारी ये दे दो, नहीं तो फिर हम सड़क पर उतरेंगे, भीख मांगेंगे, ये सरकार को उल्टे पैसे देंगे।
लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, पूरा नाम।
देखिए, दिव्यांग महागठबंधन जो है 11 महीने से लेखपाल पद पर चयनित दिव्यांगजनों को नियुक्ति दिलाने, सीजनल संग्रह अमीनों को विनियमितीकरण दिलाने, नौकरी, रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा, सुरक्षा की सौ फीसदी गारंटी के लिए सामाजिक समानता कानून बनाने और दिव्यांग पेंशन पाँच हज़ार रुपये महीना करने की मांग को लेकर लंबे समय से आंदोलन कर रहा है। इसके पहले भी आंदोलन हम लोगों ने किया था 25 अक्टूबर को, तो सरकार से आश्वासन मिला था मुख्यमंत्री से वार्ता करा के सॉर्ट आउट किया जाएगा, लेकिन ऐन मौके पे ये कह दिया गया कि मुख्यमंत्री जी चुनावी रैली में है, व्यस्त है, इसलिए नहीं समय मिलेगा। आज हम लोगों ने भाजपा कार्यालय पर खाट बिछाओ अधिकार दिलाओ आंदोलन के तहत खाट बिछाकर प्रदर्शन किया। उसके बाद जिला प्रशासन ने जो है मुख्य सचिव माननीय मनोज सिंह जी से जो है वार्ता कराई। वार्ता के बाद उन्होंने आश्वस्त किया है कि मांगे आपकी जायज़ है और जल्दी इस पे कार्रवाई करवाएंगे।
अगर नहीं होता तो क्या अगला आपका कदम होने वाला है?
आज टेलर है खाट बिछाओ अधिकार दिलाओ आंदोलन का।
अच्छा।
अभी पदाधिकारी आए हैं, अभी आम सदस्य नहीं आ पाए क्योंकि दिव्यांगों को घर से निकलने में कठिनाई होती है। एक दिव्यांग सौ सकलांग व्यक्तियों के बराबर है। आग, आगामी जो चुनाव जो हम लोग आएंगे तो अब की बार संख्या होगी और संख्या के साथ साथ हजारों की संख्या में खटिया भी बिछेगी। हम खटिया बिछा कर यहीं पड़े हो जाएंगे विधानसभा के सामने। मुख्यमंत्री नहीं सुन रहे हैं, वे बेलगाम हो गए अफसर, अफसर बेलगाम हो गए, कोई सुनने वाला नहीं है। भ्रष्टाचार कर रहे हैं, भ्रष्टाचारियों पे कार्रवाई नहीं हो रही, जीरो टॉलरेंस की का गाना गाते हैं, हैं? दिव्यांग चौवन लाख है उत्तर प्रदेश के अंदर, उनकी हाय मत लो सरकार और भाजपा के लोग, अगर उनकी हाय लोगे तो पार्टी भी खत्म हो जाएगी और सरकार भी खत्म हो जाएगी, कोई पूछने वाला नहीं होगा। इसलिए दिव्यांगों की हाय मत लीजिए आप।
सुनने में आया कि आप लोग तीन दिसंबर को आत्मदाही धमकी भी दे रहे हैं कि आत्मदाह करेंगे अगर यहाँ कार्रवाई नहीं हुई।
ये घोषणा का विषय नहीं है, ये घोषणा का विषय है, जो होगा वो कर देंगे।
अच्छा।
हमारा हमारा लेखपाल पद पर चयनित एक दिव्यांग जो है आत्महत्या कर चुका है। लोग रोज आत्महत्या कर रहे हैं, तमाम की तो सूचना नहीं आ पाती है। सरकार नौकरी रोजगार नहीं देगी, भूखों मरेंगे सब तो क्या करेंगे, आत्महत्या तो करेंगे ही। सरकार आत्महत्या पर उकसा रही है, वो उन अधिकारियों पर क्या कार्रवाई की गई जिन्होंने आत्महत्या के लिए प्रेरित किया? कोई कार्रवाई नहीं होती सरकार में। मरने के बाद यहाँ इंसाफ दिया जाता है उत्तर प्रदेश के अंदर।
फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।